भारत एक विचित्र देश है, जहां अमेरिका में विभिन्न कालखंडों पर उड़ते यूएफओ देखे गए हैं, वहीं भारत इस उड़ान में कहीं आगे निकल चुका है, जहां हवा में उड़ती मज़ारें देखी जा सकती हैं। कहने को मज़ार एक कब्र होती है जो किसी कथित महान मुर्दा व्यक्ति की बनाई जाती है। मामला रोचक तब हो जाता है जब सड़कों पर बनी ये मज़ारें सड़क के फ्लाईओवर बनने के साथ स्वयं भी फ्लाई करने लगती हैं। कहने को ये आस्था के स्थल हैं, परंतु कार्य बिल्कुल उसी तरह करते हैं जैसे कोई शॉपिंग मॉल। जैसे मॉल आबादी के हिसाब से बनते हैं, उसी तरह ये मज़ारें भी आबादी देखते हुए बनाई जाती हैं। जहां एक साठ फुट चौड़ी सड़क मिली, वहीं एक बड़ा पत्थर रख दिया, उस पर हरी चादर डाल दी गई और चारों तरफ गाड़ दिए गए चार हरे झंडे। बस एक कमाई का स्रोत तैयार, जिस पर टैक्स तक नहीं लगता। इसमें तो मॉल की तरह कोई पार्किंग या सिक्योरिटी का भी झंझट नहीं। पार्किंग सड़क के बीच में कर दी जाएगी और सिक्योरिटी के लिए तो एक भीड़ हमेशा तैयार ही है। नामकरण भी सरल है, आगे हजरत लगा दो या पीछे पीर, और बीच में निज़ाम, मुस्तफ़ा, अजमेर, अली, उस्मानी या क्षेत्र के अनुसार कोई भी ऐतिहासिक व्यक्ति का नाम जो आसपास की बहुसंख्यक हिंदू आबादी को आकर्षित कर सके। जी हाँ, देश की बड़ी दरगाहों और मज़ारों के आंकड़े उठाकर देखे जाएं तो इन पर मुस्लिम समुदाय से अधिक हिंदू समुदाय के लोगों को आते, चादर चढ़ाते और पैसा देते देखा जा सकता है। अब इसे हिंदुओं की आस्था कहा जाए या मूर्खता, यह चर्चा का विषय है। मूर्खता इसलिए क्योंकि अगर इतिहास के पन्ने पलटें तो ये दरगाहें जिन कथित महान हस्तियों के नामों पर बनी हैं, उन्हें अपने समय में गौहत्या जैसे कुकृत्यों को अंजाम और बढ़ावा देते देखा गया था। सियार अल अक्तब में पढ़ा जा सकता है कि ख्वाजा शेख मुईन अल दीन चिश्ती के लोग रोज़ एक स्थानीय मंदिर में गाय लाकर काटा करते थे, जिसे बाद में वहीं खाया जाता था। बता दें कि ये वही ख्वाजा हैं जिन्हें आज अजमेर शरीफ दरगाह के नाम से जाना जाता है। इतिहास के साथ साथ अगर बात वर्तमान की की जाए तो भी सड़कों के किनारे बनी ये दरगाहें, मज़ारें पहले किसी घुसपैठिए की भांति एक जगह पर कब्जा करते हैं और उसके उपरांत यह छोटी सी जगह बढ़ते बढ़ते लगभग आधी सड़क को कब घेर लेती है यह पता भी नहीं चलता। दिल्ली की एक सामान्य सड़क पर प्रतिदिन लगभग हजारों की तादाद में गाड़ियां गुजरती हैं। ऐसे में इस तरह का कब्जा सड़कों पर जाम और अराजकता ही पैदा करता है। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें एक व्यक्ति दिल्ली के आज़ादपुर फ्लाईओवर पर बनी एक मज़ार के विषय में सवाल करता देखा गया। इस वीडियो में इस व्यक्ति को आदर्श नगर थाने के SHO द्वारा संबंधित स्थल से भगा दिया गया और घटनास्थल पर धक्का मुक्की और हाथापाई तक हुई। हालांकि आदर्श नगर थाने के SHO CP Bharadwaj को फिलहाल सस्पेंड कर दिया गया है, परंतु यह मुद्दा एक बड़ा सवाल खड़ा करता है कि दिल्ली जैसे व्यस्त शहर में क्या इस प्रकार का अवैध कब्जा मान्य है?
दिल्ली तो देश की राजधानी है, जिस कारण ऐसे मामले मीडिया में सामने आ जाते हैं, परंतु छोटे गांव कस्बों में होने वाले ऐसे अवैध कब्जे और घुसपैठ को दिखाने के लिए न तो कोई निष्पक्ष मीडिया है, न ही संज्ञान लेने के लिए कोई सरकारी प्रशासन। Do politics की टीम ने घटनास्थल पर जाकर जब मज़ार एवं उसके आसपास के क्षेत्र के लोगों से बातचीत की तो सबसे विचित्र तथ्य यह पता लगा कि इस मज़ार की असली आयु लोगों को स्वयं पता तक नहीं है। कोई वहां दस वर्ष से रह रहा था तो कोई बारह। कई लोग तो इसे तीस वर्ष से भी अधिक पुरानी मज़ार कह देते हैं। हालांकि जिस फ्लाईओवर पर यह मज़ार बनी है वह खुद भी तीस वर्ष पुराना नहीं है। सड़क के फ्लाईओवर बनने के साथ मज़ार भी किस तरह हवा में आ गई, इसकी व्याख्या तो केवल यह दी जा सकती है कि जब लोगों की आवाजाही सड़क की जगह फ्लाईओवर से ज़्यादा होने लगी तो मज़ार भी वहीं बना दी गई, जिससे यह साफ होता है कि यह कोई आस्था स्थल नहीं अपितु पैसा कमाने का एक व्यावसायिक धंधा है। थानाध्यक्ष भारद्वाज पूरे मामले में यह भी कहते देखे गए कि पहले नोटिस लेकर आओ फिर कार्रवाई होगी। इसका तात्पर्य क्या यह निकाला जाए कि अवैध कब्जे के लिए किसी सरकारी कार्यकलाप की आवश्यकता नहीं, परंतु उस अवैध कब्जे को हटाने के लिए सरकारी मदद लेनी होगी। मज़ार के विषय में बात करने से आसपास के लोग झिझकते भी दिखे। इससे यह भी सवाल उठता है कि क्या इस प्रकार की दरगाहें मज़ारें किसी एक समूह या ऑर्गेनाइजेशन द्वारा तो नहीं चलाई जा रही हैं? क्या इनके पीछे कोई ऐसी भारी ताकत है जिससे लोग घबरा कर इस विषय में बात नहीं करना चाहते? इतिहास या वर्तमान जो भी हो, परंतु भविष्य के लिए तो यह सुनिश्चित करना आवश्यक है कि इस प्रकार सड़कों पर अवैध कब्जे को लेकर सरकार जल्द से जल्द संज्ञान ले, क्योंकि अगर प्रशासन द्वारा इन चीज़ों पर नीतिगत तरह से निर्णय नहीं लिए जाते हैं तो मजबूरन इस प्रकार के मामले और गीता गुर्जर जैसे उदाहरण देखने को मिलते रहेंगे।